सो गुड मॉर्निंग गाइस, और आपके crack exam चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में 20 नवंबर के इंपॉर्टेंट current affairs को हम लोग कवर करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है, हाल ही में किसने लीलावती पुरस्कार 2020 को लॉन्च किया? तो आंसर होगा रमेश पोखरियाल निशंक ने। हमारे शिक्षा मंत्री हैं ये रमेश पोखरियाल निशंक, और इन्होंने अभी महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए ए आई सी टी ई के अभिनव शिक्षा कार्यक्रम लीलावती पुरस्कार 2020 का उद्घाटन किया है। और लीलावती पुरस्कार 2020 का विषय रहा महिला सशक्तिकरण यानी कि वुमेन एम्पावरमेंट। तो इस पुरस्कार का उद्देश्य है महिलाओं में स्वास्थ्य, पोषण, शिक्षा, रोजगार, स्वच्छता जैसे मुद्दों के बारे में जागरूकता पैदा करना। अच्छा, ए आई सी टी ई मतलब अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद, All India Council for Technical Education. तो ये तकनीकी शिक्षा के लिए उपलब्ध सुविधाओं पर सर्वेक्षण करता है। इसके अध्यक्ष हैं प्रोफेसर अनिल डी सहस्त्रबुद्धे। बढ़ते हैं आगे। फिर है वर्ष के अंत में विश्व का नंबर वन खिलाड़ी रहने की ट्रॉफी किसने जीती? तो आंसर होगा नोवाक जोकोविच। तो सर्बिया के टेनिस प्लेयर हैं ये नोवाक जोकोविच, और अभी इनको वर्ष के अंत तक विश्व का नंबर वन खिलाड़ी रहने के लिए ATP tour number one trophy दी गई है, जिसके बाद ये छठी बार ट्रॉफी पाने वाले पीट सम्प्रास के बाद टेनिस इतिहास के एकमात्र दूसरे खिलाड़ी बन गए हैं। इससे पहले नोवाक जोकोविच को 2011 में, 2012 में, 2014 में और 2015 और 2018 में ये वर्ल्ड के नंबर वन खिलाड़ी रह चुके हैं, और अब 2020 में छठी बार विश्व के नंबर वन खिलाड़ी बने। बाकी डोमिनिक थीम की बात करेंगे, ये ऑस्ट्रिया के टेनिस प्लेयर हैं। आपको याद होगा इस साल जो यूएस ओपन हुआ उसमें मेन सिंगल का टाइटल जीता इन्होंने। नोवाक जोकोविच ये सर्बिया के टेनिस प्लेयर मैंने आपको बताया, और इस साल जो ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ था उसमें मेन सिंगल का टाइटल जीता। बाकी राफेल नडाल ये स्पेन के टेनिस प्लेयर हैं, और इस साल जो फ्रेंच ओपन हुआ था उसमें मेन सिंगल का टाइटल जीता था इन्होंने। इसके अलावा राफेल नडाल से एक और प्रश्न पढ़ा था हमने, अभी टेनिस में एक हजारवीं जीत हासिल करने वाले ये दुनिया के चौथे खिलाड़ी भी बने थे, तो ये भी ध्यान रखना आप इनसे। बढ़ते हैं आगे। और हाँ गाइज, अगर आप में से कोई स्टूडेंट बैंक एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको बताएं SBI PO के एग्जाम में अब कुछ ही दिन बचे हैं, तो अपने एग्जाम की प्रिपरेशन करें Unacademy के साथ में। तो Unacademy के टॉप educator हैं Ankush Lamba सर, ये आपके लिए लेकर के आए हैं free test series for SBI PO prelims, जिसमें होंगे Reasoning टेस्ट और उनका एनालिसिस।
और खास बात यह है कि ये जो टेस्ट हैं ये बिल्कुल फ्री है। तो आपको करना क्या है, जल्दी से एनरोल करें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर जाकर के और अपनी प्रिपरेशन को ट्रैक करें और एग्जाम क्रैक करें Unacademy के साथ में। ये लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इसके अलावा अगर Unacademy पे आप कोई भी सब्जेक्ट बाय करते हैं तो आप CrackExam10 नाम का प्रोमो कोड यूज करें, आपको इंस्टेंट 10% का डिस्काउंट भी मिलेगा। हम अभी बढ़ते हैं आगे। फिर है, हाल ही में माल्डोवा की राष्ट्रपति कौन बन गई है? तो आंसर होगा माइया सेंडू। तो अभी माइया सेंडू ने हाल ही के चुनावों में इगोर डोडन को हराकर के माल्डोवा का राष्ट्रपति पद का चुनाव जीत लिया है। और आपको बता दूं, ये माया सेंडू वर्ल्ड बैंक की पूर्व अर्थशास्त्री भी रह चुकी है और अब ये माल्डोवा की पहली महिला राष्ट्रपति बन गई हैं। बाकी सादर जापरोव किर्गिस्तान के नए प्रधानमंत्री बने थे, अलेक्जेंडर दे क्रो बेल्जियम के नए प्रधानमंत्री बने और हिचेम मचीची ट्यूनिशिया के प्रधानमंत्री बने थे। अच्छा, बात माल्डोवा की है तो ये रहा मैप में माल्डोवा, कैपिटल इसकी चिएनुआउ है, करेंसी है माल्डोवन लियू। बढ़ते हैं आगे। फिर है, अभी किस बैंक ने कासा अभियान शुरू किया है? तो आंसर होगा कर्नाटक बैंक ने। तो अभी कर्नाटक बैंक ने करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट को प्रोत्साहित करने के लिए ये अभियान शुरू किया है। CASA मतलब करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट। और ये जो अभियान है ये अभी 17 नवंबर को शुरू हुआ, जो कि अगले साल 4 मार्च तक चलेगा। देखो, कर्नाटक बैंक की बात करेंगे, हेडक्वार्टर मिलेगा बेंगलुरु में और इसके MD CEO है महाबलेश्वर रमेश और इसकी टैगलाइन होती है your family bank across India. बाकी एक्सिस बैंक अभी ऑटोमेटेड वॉइस असिस्टेंट आक्सा इसने लॉन्च किया था। Bank of Baroda insta click saving account launch किया था। और HDFC bank के तो अभी नए MD CEO बन गए शशिधर जगदीशन उनका नाम है। बढ़ते हैं आगे। फिर है, हाल ही में विश्व शौचालय दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 19 नवंबर को। तो वैश्विक स्वच्छता संकट से निपटने और उसे प्रोत्साहित करने के लिए 19 नवंबर को हम वर्ल्ड टॉयलेट डे के रूप में मनाते हैं। और इसकी थीम क्या रही इस बार की? Sustainable sanitation and climate change. अच्छा, अब ध्यान से सुनना, 19 नवंबर को राष्ट्रीय एकीकरण दिवस के रूप में भी मनाते हैं, नेशनल इंटीग्रेशन डे। और 19 नवंबर को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि इस दिन हमारी पहली महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी की जयंती होती है और इस बार हमने उनकी 103वीं जयंती मनाई। कौन सा डे बताया मैंने आपको? राष्ट्रीय एकीकरण दिवस। अब राष्ट्रीय एकीकरण दिवस को आप मिक्स मत कर देना राष्ट्रीय एकता दिवस के साथ में, जो हम 31 अक्टूबर को मनाते हैं, national unity day, Sardar Vallabh Bhai Patel ji की जयंती को। तो दोनों अलग अलग है। अब एक और डे सुनो, 19 नवंबर को ही विश्व दर्शन दिवस के रूप में भी मनाया इस बार हमने, वर्ल्ड फिलोसफी डे।
एक्चुअल में नवंबर के तीसरे गुरुवार को होता है, तो इस बार ये 19 नवंबर को पड़ा है। और इसकी क्या थीम रही? Importance of philosophy in times of crisis, यानी कि विषम संकट के समय में दर्शन का महत्व। तो 19 नवंबर को ये तीन डे मैंने आपको बताया, इनको ध्यान रखना। अब देखो इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन आ गया, तो नवंबर में जो इंपॉर्टेंट डे हमने मनाया मैं आपको रिवाइज करवाता हूँ। एक नवंबर को विश्व वेगन दिवस हमने मनाया, पाँच नवंबर को विश्व सुनामी जागरूकता दिवस, सात नवंबर को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस, आठ नवंबर को वर्ल्ड रेडियोग्राफी डे, दस नवंबर को वर्ल्ड साइंस डे मनाया, ग्यारह नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया, बारह नवंबर को वर्ल्ड निमोनिया डे मनाया और बारह नवंबर को ही हमने लोक सेवा प्रसारण दिवस भी मनाया। तेरह नवंबर को विश्व दयालुता दिवस मनाया, तेरह नवंबर को ही हम राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस भी मना रहे हैं इस बार, और चौदह नवंबर को वर्ल्ड डायबिटीज़ डे मनाते हैं। सोलह नवंबर को हमने अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस मनाया और सोलह नवंबर को ही राष्ट्रीय प्रेस दिवस भी मनाया। उसके अलावा अभी सत्रह नवंबर को राष्ट्रीय मिर्गी दिवस और इंटरनेशनल स्टूडेंट्स डे मनाया था। और अभी 18 नवंबर को नेचुरोपैथी दिवस हमने मनाया भारत में। तो नवंबर में अभी तक ये सारे इंपॉर्टेंट डेज हमने मनाए। अच्छा, अगर आप में से कोई इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहा है तो आपको बता दूं, अक्टूबर के जितने भी इंपॉर्टेंट डेज हमने मनाए हैं तो उसका एक पर्टिकुलर वीडियो मैंने बना दिया है, तो अगर वो अभी तक आपने नहीं देखा तो वो देख लीजिएगा। अक्टूबर के सारे इंपॉर्टेंट डेज विद थीम आपको वहाँ पे मिल जाएगा। अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर है विजयनगर, ये किस राज्य का इकतीसवां जिला होगा? तो आंसर होगा कर्नाटक। तो अभी मंत्रिमंडल की मंजूरी के बाद विजयनगर, जिसे बल्लारी जिले से अलग किया जाएगा और ये कर्नाटक का इस तरह से इकतीसवां जिला बनेगा। अब कर्नाटक का बनेगा तो ये रहा मैप में कर्नाटक। देखो कर्नाटक की कैपिटल बेंगलुरु है। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं बी एस येदियुरप्पा और गवर्नर हैं वाजूभाई वाला। अभी आपको याद होगा भारत का पहला चंदन संग्रहालय ये कर्नाटक के मैसूर में स्थापित किया जाएगा। उसके अलावा याद रखो भारत की पहली तट रक्षक अकादमी यानी कि कोस्ट गार्ड एकेडमी बेंगलुरु में स्थापित की जाएगी। उसके अलावा कर्नाटक सरकार ने देश की पहली इंटीग्रेटेड एयर एम्बुलेंस सर्विस को शुरू किया। भारत का पहला खिलौना निर्माण समूह ये बनेगा कर्नाटक में, यानी कि टॉय मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर। उसके अलावा कर्नाटक सरकार ने हथकरघा बुनकरों के लिए नेकरा सम्मान योजना भी शुरू की। और याद रखना कर्नाटक का जो हुबली स्टेशन है वहाँ पे दुनिया का सबसे बड़ा यानी कि सबसे लंबा प्लेटफॉर्म बनेगा, जिसकी लंबाई होगी 1400 मीटर। वैसे अभी वर्तमान में गोरखपुर रेलवे स्टेशन का जो प्लेटफॉर्म है वो सबसे लंबा है, 1366 मीटर उसकी लंबाई है। उसके अलावा अभी कर्नाटक सरकार ने 18 जून को मास्क दिवस के रूप में मनाया था। कर्नाटक सरकार से आप तीन एप्लीकेशन याद रखो, Aapt Mitra application, corona watch application और मेघ संदेश एप्लीकेशन। नमस्ते ओवर हैंडशेक अभियान भी कर्नाटक ने शुरू किया था। तुंगभद्रा डैम आपको कर्नाटक में मिलेगा, तुंगभद्रा नदी पे। कुछ नेशनल पार्क में आपको बताऊं यहाँ से तो बांदीपुर नेशनल पार्क हो गया, अंशी नेशनल पार्क हो गया, बैनरगट्टा नेशनल पार्क हो गया, उसी तरह से नागरहोल नेशनल पार्क हो गया, ये सब यहाँ पे मिलेंगे। एक न्यूक्लियर पावर प्लांट और याद रखो आप, कायगा न्यूक्लियर पावर प्लांट, ये भी कर्नाटक का है। बढ़ते आगे। फिर है हाल ही में किसे फाइनेंस पीयर का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया? तो आंसर होगा रोहित शर्मा को। तो अभी भारतीय क्रिकेटर रोहित शर्मा को गूगल इंक्यूबेटेड शिक्षा शुल्क वित्त पोषण कंपनी फाइनेंस पीयर का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। वे शिक्षा क्षेत्र को बदलने और फाइनेंस पीयर के साथ शिक्षा के विभिन्न क्षेत्रों में नवीनता लाने में मदद करेंगे। अच्छा, रोहित शर्मा से अभी कुछ और मैं आपको क्वेश्चन बताता हूँ। अभी ये डॉक्टर ट्रस्ट जो कि मेडिकल अपरेटस बनाने वाली कंपनी है उसके ब्रांड एम्बेसडर बने थे, और वेगा मेन के मेंस ग्रूमिंग प्रोडक्ट के ये ब्रांड एम्बेसडर बने थे। उसके अलावा क्रिक किंगडम के ये ब्रांड एम्बेसडर बने और स्पोर्ट्स आई वेयर ब्रांड ओकले के ब्रांड एम्बेसडर बने थे। उसके अलावा इस साल का जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है पांच खिलाड़ियों को मिला, उसमें एक नाम ये भी है रोहित शर्मा का, तो ये भी याद रखो। बाकी स्मृति मंधाना कल ही पढ़ा है, इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक की ब्रांड एम्बेसडर बनी। Lewis Hamilton formula one driver हैं ये, और एलजी के ये ब्रांड एम्बेसडर बने थे, वैसे तो ये ब्रिटेन से हैं। और किस कार कंपनी के ड्राइवर हैं, इस तरह के प्रश्न भी आते हैं एग्जाम में, मर्सिडीज के। दिशा पाटनी मिंत्रा के beauty and personal care segment की ब्रांड एम्बेसडर बनी थी। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत की पहली हरित ऊर्जा अभिसरण परियोजना यानी कि ग्रीन एनर्जी कन्वर्जेंस प्रोजेक्ट ये किस राज्य में स्थापित की जाएगी? तो आंसर होगा गोवा। तो गोवा भारत का पहला राज्य होगा जहां पर यह हरित ऊर्जा अभिसरण परियोजना स्थापित की जाएगी। तो ये गोवा में रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज के उपयोग में तेजी लाएगा और इसकी कृषि और ग्रामीण बिजली की खपत को पूरा करेगा। और ये अपनी तरह का पहला अभिसरण परियोजना होगी जो कृषि और ग्रामीण उपभोग के लिए ग्रीन एनर्जी प्रोड्यूस करेगा। तो याद रखो, इस तरह के कन्वर्जेंस प्रोजेक्ट को लागू करने वाला गोवा पहला राज्य है। अब बात गोवा की है तो ये रहा मैप में गोवा। देखो, गोवा की कैपिटल पणजी है और पणजी किस नदी के किनारे स्थित है? तो मांडवी नदी के किनारे। यहाँ के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत है और गवर्नर जो महाराष्ट्र के गवर्नर है ना भगत सिंह कोश्यारी, उनके पास का एडिशनल चार्जेस है। क्योंकि फिर है हाल ही में किस राज्य ने वात्सल्य योजना और समर्थ योजना लॉन्च की है? तो आंसर होगा राजस्थान ने। तो एक्चुअली में अभी राजस्थान की सरकार ने 14 नवंबर से लेके 20 नवंबर तक बाल विकास सप्ताह चाइल्ड राइट्स वीक के रूप में मनाया और उसी के दौरान वहां के मुख्यमंत्री जो अशोक गहलोत हैं उन्होंने अनाथ और बेसहारा बच्चों के लिए ये वात्सल्य योजना और समर्थ योजना को शुरू किया है।
साथ ही उन्होंने जोधपुर में बच्चों के लिए कौशल विकास और परामर्श केंद्र का भी उद्घाटन किया। तो इस योजना को शुरू करने का मेन उद्देश्य है कि बच्चों के साथ बाल श्रम या बाल विवाह जैसी कोई भी घटना नहीं होनी चाहिए। अब बात राजस्थान की है तो ये रहा मैप में राजस्थान। देखो राजस्थान की कैपिटल जयपुर है। जयपुर को पिंक सिटी बोलते हैं और अभी जयपुर के परकोटे को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा भी मिला था। याद रखना जयपुर में ही बनेगा विश्व का तीसरा सबसे बड़ा स्टेडियम जिसकी सिटिंग कैपेसिटी होगी 75,000 की। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हो गए, गवर्नर हैं कलराज मिश्र और यहाँ के चीफ जस्टिस का नाम है इंद्रजीत मोहंती। अच्छा, राजस्थान दिवस कब मनाते हैं हम लोग? 30 मार्च को मनाते हैं, ये भी याद रखो। बाकी आपको याद होगा कानून बनाकर मास्क को अनिवार्य करने वाला ये पहला राज्य बना। अभी राजस्थान सरकार ने मोक्ष कलश योजना 2020 को शुरू किया और राजस्थान के जोधपुर में नो मास्क नो सर्विस और नो मास्क नो एंट्री अभियान शुरू किया था। बाकी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जयपुर में पत्रिका गेट का भी उद्घाटन किया था। राजस्थान ने अभी वन स्टॉप शॉप योजना शुरू की। उसके अलावा इंदिरा रसोई योजना शुरू की जिस, जिसमें गरीबों को और ज़रूरतमंदों को आठ रुपए में खाना मिलेगा। अच्छा, एक बार एग्जाम में पूछा गया था कि भारत की सबसे बड़ी इनलैंड सॉल्ट वाटर लेक, अंतर्देशीय खारे पानी की झील, ये कौन सी है और कहाँ पर है? तो सांबर लेक है और ये राजस्थान में है। देखो राजस्थान में तीन टाइगर रिजर्व आपको मिलेंगे, Sariska tiger reserve, Ranthambore tiger reserve और मुकुंदरा हिल्स। तो ये याद रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में जारी सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटरों की टॉप 500 सूची में भारत का परम सिद्ध एआई किस स्थान पर रहा? तो आंसर होगा तिरसठवें, 63 नंबर पे। तो अभी हाल ही में जारी दुनिया के टॉप 500 सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर की सूची में भारतीय सुपर कंप्यूटर परम सिद्ध एआई को तिरसठवें स्थान पर रखा है। देखो एक्चुअली में इस लिस्ट में भारत के तीन सुपर कंप्यूटर है। 63 नंबर पे तो परम सिद्ध है, 78 नंबर पे मिहिर है और 146 नंबर पे है प्रत्यूष। और इसी के साथ सुपर कंप्यूटर क्षमता वाले देशों में भारत की रैंक सत्रहवीं है, 17। देखो एक्चुअली में ये जो लिस्ट है ना, साल में दो बार आती है, एक तो जून के महीने में और एक नवंबर के महीने में। तो इस बार जब जून के महीने में ये लिस्ट आई थी तो इस लिस्ट में भारत के दो सुपर कंप्यूटर थे और उसी के साथ भारत की जो रैंक थी वो थी 23। और नवंबर में आप देख रहे हो तीन सुपर कंप्यूटर हैं भारत के इस लिस्ट में और उसी के साथ भारत की जो रैंक है वो हो गई है 17। अच्छा, इसमें टॉप पे कौन सा सुपर कंप्यूटर है और किस देश का है? तो जापान का है और उस सुपर कंप्यूटर का नाम है, जापान के सुपर कंप्यूटर का नाम Fugaku, F U G A K U, Fugaku. बढ़ते हैं आगे।
फिर अगला प्रश्न है, हाल ही में आईएसओ सर्टिफिकेट पाने वाला पहला शहर कौन सा बन गया? तो आंसर होगा भुवनेश्वर। तो उड़ीसा की कैपिटल है भुवनेश्वर और अभी एफएसएसएम यानी कि फेकल स्लज और सेप्टेज मैनेजमेंट के लिए आईएसओ सर्टिफिकेट पाने वाला ये पहला शहर बन गया। आईएसओ का मतलब होता है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन। तो देखो, faecal sludge and septage management का उद्देश्य यह है कि सभी भारतीय शहर और कस्बे पूरी तरह से स्वच्छ, स्वास्थ्य और रहने योग्य बने। अब भुवनेश्वर कैपिटल है उड़ीसा की, तो ये रहा मैप में उड़ीसा। देखो कैपिटल इसकी भुवनेश्वर है, मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक और गवर्नर है गणेशी लाल। अभी यहाँ के चीफ जस्टिस बने थे मोहम्मद रफीक, उनका नाम है। बाकी याद रखना, हिमाचल प्रदेश के बाद में उड़ीसा की जो विधानसभा है उसको ई विधानसभा में अपग्रेड किया जाएगा। उसके अलावा अभी उड़ीसा सरकार ने सुमंगल पोर्टल और एक छात्रवृत्ति वेब पोर्टल भी लॉन्च किया। अभी Sujal drink from tap mission योजना भी शुरू की, गरिमा योजना शुरू की, मो विद्युत पोर्टल लॉन्च किया, एक सेचा समाधान मोबाइल एप्लीकेशन को भी लॉन्च किया किसानों के लिए। और यहाँ पे ये जो आप देख रहे हो ये भारत की सबसे बड़ी और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की तटीय झील है जिसको चिल्का लेक कहते हैं। Longest dam of India Hirakud dam यहीं पर मिलेगा आपको, महानदी पर है ये। तो ये सब याद रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में किस देश ने 10 वर्षीय गोल्डन वीजा जारी करने की घोषणा की है? तो आंसर होगा यूनाइटेड अरब अमीरात। तो अभी यूनाइटेड अरब अमीरात ने विदेशी पेशेवरों को, यानी कि जो डॉक्टर वगैरह हो गए, इंजीनियर वगैरह, पीएचडी होल्डर वगैरह ये हो गए, इनको 10 साल का गोल्डन वीजा देने की घोषणा की है। तो इसके माध्यम से यूनाइटेड अरब अमीरात दुनिया भर के प्रतिभाशाली लोगों को अपने यहाँ बसाने और राष्ट्र निर्माण में योगदान देने की योजना बना रहा है इसके थ्रू। अब बात यूएई की है, तो ये रहा मैप में यूएई, कैपिटल अबू धाबी है, करेंसी है दिरहम, प्रेसिडेंट है शेख खलीफा बिन जायद अल नहयान। और यहाँ पे जो दुबई है वो हेडक्वार्टर मिलेगा यहाँ पे आपको आईसीसी का। अभी आपको बताया यूनाइटेड अरब अमीरात में आईपीएल चल रहा था, तेरहवां संस्करण था, और इस बार के आईपीएल की विजेता टीम कौन सी रही? तो एक बार फिर से मुंबई इंडियंस। तो अब बात करेंगे कल की वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा गया था कि भारतीय चुनाव आयोग के द्वारा पंजाब के राज्य चिन्ह के रूप में किसे नियुक्त किया गया, तो आंसर होगा सोनू सूद को। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइज आप लोगों को बता दूं, October मंथ में जितने भी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हुए थे तो उन सारे इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स वाले क्वेश्चन को एक साथ हम लोगों ने कवर कर लिया है। उसके ऊपर वीडियो मैंने बना दिया, पहले मैंने ऑडियो बना दिया था, उसके बाद वीडियो भी बना दिया है और उसको कल अपलोड कर दिया। अगर वो वीडियो अभी तक आपने नहीं देखा तो देख लीजिएगा। देखो साथ के साथ मैं वीडियो अपलोड करता जा रहा हूं तो देखते जाओ।
क्योंकि आने वाले दिनों में और भी टॉपिक वाइज current affairs के वीडियोस को मैं अपलोड करूंगा। तो बर्डन मत चढ़ाओ, साथ के साथ देखते जाओ। जैसे अभी अपॉइंटमेंट्स का आ गया, कुछ दिन में अवार्ड्स का आ जाएगा, फिर रैंकिंग एंड इंडेक्सेस देख लेंगे, फिर कोई अभियान वगैरह पोर्टल वगैरह आए ये हम कवर करेंगे। तो इस तरह से टॉपिक वाइज current affairs को हम कवर करने की प्लानिंग कर रहे हैं। और इसमें भी खास बात ये रहेगी कि monthly wise, month to month हम कवर करेंगे, तो उसमें कोई भी क्वेश्चन हमारा नहीं छूटेगा। लेकिन इन सब चीज़ों के लिए चाहिए होगा मुझे आप लोगों का सपोर्ट। वीडियो को जम के शेयर करना है आप लोगों को, अपने सभी दोस्तों के साथ में, अपने सभी स्टडी ग्रुप में आपको बस शेयर करना है, बाकी सब मुझ पे छोड़ दो। सारा मटेरियल मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा, बस वीडियो को जम के शेयर करो। जो भी आपका व्हाट्सएप ग्रुप हो गया, जो भी फेसबुक ग्रुप हो गया, हर जगह आपको शेयर करना है और उसे लाइक करना मत भूलना।